जब भी आपकी इनकम टैक्स रिटर्न भरी जाती है तो सीए के द्वारा आपसे इंटरेस्ट certificate मांगा जाता है। तो Post office के अंदर दो तरह के इंटरेस्ट certificate आपको दिए जाते हैं, एक पहले से दिया जा रहा था और एक अभी नया शुरू किया है। यदि आपको किसी प्रकार का इंटरेस्ट पेमेंट हुआ है, जैसे कि बचत खाते में, टीडी में, या जो खाता आपने कोई बंद करवाया उसका जो इंटरेस्ट दिया है, तो उसका इंटरेस्ट certificate आपको Post office में फ्री से मिल जाता है और ये Post office के काउंटर पर आपको ईजिली मिल जाता है। इसका पहले से हमने वीडियो बना रखा है, उसको भी आप देख सकते हैं। अभी हाल ही में Post office ने एक्रूअल इंटरेस्ट का certificate देने के आदेश जारी कर लिया है। जैसे कि एनएससी एक पाँच साल की स्कीम होती है और उसके अंदर ब्याज सहित आपको पैसा पाँच साल के बाद मिलता है, लेकिन यहाँ पर हर साल जो भी ब्याज बनता है वह आप इनकम टैक्स फाइल के अंदर शो कर सकते हैं। पाँच साल के अंदर मान लो आपको पंद्रह हजार ब्याज मिल रहा है, यानी कि आप प्रतिवर्ष आपको तीन हजार रुपये ब्याज मिल रहा है। तो कई लोग जो है इस एक्रूअल इंटरेस्ट को अपनी रिटर्न के अंदर दिखाते हैं, जिससे कि उनको बाद में एक साथ ज्यादा टैक्स चुकाना नहीं पड़े। तो यह certificate भी अब आपको दिया जाएगा। जो पहले तरह का जो certificate है वह सिस्टम से बनाया जाता है और सिस्टम से आपको दे दिया जाता है, लेकिन जो एनएससी का एक्रूअल इंटरेस्ट का जो certificate है उसका भी सिस्टम में कोई प्रोविजन नहीं है। तो आपको एक इस प्रकार का certificate यहाँ से Post office के द्वारा मैनुअल बनाकर दिया जाएगा, जिसके अंदर आपको certificate नंबर, कब आपको इश्यू हुआ है, कितना आपने अमाउंट डिपॉजिट करवाया है और कितना आपका इंटरेस्ट एक्यूर हुआ है। तो इस प्रकार से आपको यहाँ पर मिल जाता है। चैनल को Subscribe करें, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें।